स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Cric 11 prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Netherlands versus Pakistan second ODI का मुकाबला खेला जाएगा। पहला मुकाबला कह सकते हो गाइस बहुत ही क्लोजली यहाँ पे नीदरलैंड की टीम आकर हारी थी, तो हो सकता है दूसरे मुकाबले में जीत कर वापसी भी कर सकती है। वैसे भी पाकिस्तान की टीम थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड क्रिकेट खेलती है, तो ऐसे में क्या कुछ दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, क्या कुछ चेंजेस हो सकता है, वीडियो में सब कुछ मालूम चलेगा। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। उससे पहले बता दूँ, देखो वीडियो स्किप मत करो, बात सुन लो गाइस। ये देखो telegram का चैनल है, प्लीज़ आप लोग यहाँ ज्वाइन हो जाइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में चल जाइए, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आप लोग यहाँ पे आ सकते हो। बाई the way किसी रीजन से लिंक वर्क नहीं करता है तो क्रिक 2580 आप लोग लिखकर मुझको सर्च कर सकते हो, आप लोग इससे भी आ सकते हो। बाकी आते ही आप जैसे ही सर्च करके आना ना, सबसे पहले पिंड मैसेज देखना, छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग रियल जगह पे आए, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल बनाया हुआ है और उनके सब्सक्राइबर बोर्ड द्वारा वो बढ़ा लिए हैं, मुझसे ज़्यादा हैं, ठीक है। लेकिन सब्सक्राइबर का बता दूं, जब ठंडी में बिग बैश लीग चल रहा था तो चैनल पर स्ट्राइक आ गई थी, जिसमें कि यूट्यूब और telegram दोनों चैनल डिलीट कर दिया गया था, वन लाख समथिंग सब्सक्राइबर थे। बट कोई नहीं दोस्तों, आप लोग सपोर्ट करना गाइज, हम लोग फिर से यहाँ पे कर लिया जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे मैच विनिंग टीम, देखो पिछला मुकाबला खेला गया था सेम टीम नीदरलैंड और पाकिस्तान का, देखो क्लीन स्वीप गया था, अपना वाइस कैप्टन नहीं चले थे इमामुल हक, फिर भी क्लीन स्वीप गया था। नौ प्लेयर गाइज ड्रीम टीम में शामिल थे, सिर्फ इमामुल हक और मोहम्मद वसीम को छोड़कर। आप लोग देख सकते हो गाइज ग्रैंड लीग जीतने वाली टीम थी, स्मॉल लीग की टीम। तो ऐसी ही टीम आप लोगों को मिलती है, जो गिने चुने मुकाबले यहाँ पे कवर किया जाता है जिसमें आप लोगों को अच्छी विनिंग होती है। तो होप आप लोग यहाँ पे जरूर ज्वाइन हो जाना। तो चलिए गाइज फाइनली हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सेकंड ओडीआई का मुकाबला खेला जाएगा 18 अगस्त ढाई बजे अपने भारत टाइम अनुसार दो बज के तीस मिनट पे दोपहर के। वेन्यू हजल वार्गे वाला रहने वाला है, सेम जहां पे पहला मुकाबला हुआ वही वेन्यू रहने वाला, वेन्यू में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। पिच रिपोर्ट गाइज आप लोगों को बता दूं, देखिए बैटिंग करने के लिए काफ़ी बेहतर सरफेस है और जो टीम यहाँ पे चेज करती है, मतलब बॉलिंग, मतलब टॉस जीतकर बॉलिंग फर्स्ट करना ज़्यादा प्रेफर करेगी, क्योंकि चेज करना यहाँ पे काफ़ी आसान होता है। पिछले मुकाबले में हम लोग ने देखा गाइज काफ़ी यहाँ पे क्लोज आकर, आकर ही टीम हारी थी नीदरलैंड की। तीन सौ का आंकड़ा गाइज ऑलमोस्ट समझ जाइएगा चेज हो ही गया था, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो जब नीदरलैंड की टीम इतना क्लोज आ रही है तो अगर पाकिस्तान की टीम सेकंड बैटिंग करेगी तो अब तो और आसानी से जीत सकती है। तो हेड टू हेड की बात करते हैं, टोटल चार मुकाबले खेले गए हैं, नीदरलैंड का खाता तक नहीं खुला है, पाकिस्तान की टीम ने चारों मुकाबले वोन किए हैं। इस ग्राउंड पे बात करते हैं कुछ ओडीआई के मुकाबले, तो देखिए तेरह मुकाबले खेले गए हैं, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने पाँच, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने आठ मुकाबले वोन किया है। पिछले मुकाबले तक बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम चार थी, लेकिन पाकिस्तान की टीम वैसे भी गाइस मजबूत है, पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग करे ज़्यादा मैटर नहीं करता, लेकिन पिच के हिसाब से गाइस अगर बाद में बैटिंग करेगी तो और आसानी से जीत सकती है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ पचासी रन। तो गाइस बात करते हैं फर्स्ट इनिंग स्कोर की, तो एक सौ पचासी रन है पहले बैटिंग करते हुए, और हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे जो कि नीदरलैंड की टीम ने खुद ही लगाया था तीन सौ पंद्रह रन अपने होम ग्राउंड पे आठ विकेट खोकर, और लोएस्ट स्कोर यहाँ पे बरमुंडा की टीम का है जो कि महज एक सौ पंद्रह रन बना के ऑल आउट हो गई थी। आइए स्कोरिंग पैटर्न पे नज़र डालते हैं कि क्या कुछ यहाँ पे स्कोर होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा तो दो सौ से कम आठ बार स्कोर बनाए, दो सौ से लेकर ढाई सौ के बीच में तीन बार स्कोर बनाए, दो सौ पचास से लेकर तीन सौ के बीच में आज तक स्कोर नहीं बनाया और तीन सौ से ज़्यादा दो बार स्कोर बना है, जिसमें तो पिछला स्कोर बना था पिछले मुकाबले में, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो स्कोर बना है वो 200 से कम बना है। तो 200 से कम आप मान के चलना, तब मान के चलना गाइस यहाँ पे जब नीदरलैंड की टीम फर्स्ट बैटिंग करेगी तो ये स्कोर आप 200 से लेकर 240 के समथिंग मान के चल सकते हो। लेकिन अगेंस्ट जब पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करती है तो ये स्कोर 280 से लेकर 320 तक मान के चल सकते हो। मैंने पिछले वीडियो में भी यही बात आप लोगों को बोला था। देखिए रिसेंट में कुछ मुकाबले यहाँ पे खेले गए हैं, आप लोगों को मैं दिखाता हूँ क्या कुछ होता है यहाँ पे। पिछला मुकाबला मैंने इसमें ऐड नहीं किया, आप लोग वैसे भी जाके उसको तो क्रिक बज पे देख ही सकते हो। उससे पहले के जो कुछ मुकाबले हैं मैं आप लोगों को दिखाता हूँ रिकॉर्ड। देखो 20 मई 2021 को एक मुकाबला हुआ था नीदरलैंड स्कॉटलैंड के बीच में। नीदरलैंड की टीम एक सौ इकहत्तर बना के ऑल आउट हो गई थी। स्कॉटलैंड की टीम चार विकेट खोकर इस मुकाबले को चेस गई कर गई थी, मतलब एक सौ बहत्तर रन बना ली थी। अभी छः विकेट हाथ में था इनके। एक और मुकाबला 19 मई 2021 को हुआ था, सेम नीदरलैंड स्कॉटलैंड के बीच में। नीदरलैंड की टीम एक रन 8 विकेट के नुकसान पे, वहीं स्कॉटलैंड की टीम एक रन 8 विकेट के नुकसान पे बनाई थी और इसको चेज नहीं कर पाई थी। अब बहुत क्लोज आकर मतलब 14 रनों से यह मुकाबला नीदरलैंड की टीम जीत गई थी। एक और मुकाबला 10 जुलाई 2010 को, ये गाइस काफ़ी पहले खेला गया था, लगभग 12 साल पहले का बात बता रहा हूँ, नीदरलैंड अफगानिस्तान के बीच में। तो नीदरलैंड की टीम दो सौ अट्ठारह पाँच विकेट के नुकसान पर, वहीं अफगानिस्तान की टीम इसको चेज कर गई थी दो सौ उन्नीस बनाकर पाँच विकेट के नुकसान पर, और पाँच विकेट अभी हाथ में था तभी ये मुकाबला जीत गए थे। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो गाइस कि अगर मैं स्कोरिंग आप लोगों को यहाँ से दिखाऊंगा तो आप यहाँ देखिएगा तो यहाँ पे भी लोएस्ट स्कोर बना है, यहाँ पे भी लोएस्ट स्कोर बना है और यहाँ पे भी लोएस्ट स्कोर बना है। तो तीन मुकाबले जो कि हुए हैं तीनों यहाँ पे लोएस्ट स्कोर बना है। लेकिन आप लोग इसमें मान के चल सकते हो कि पाकिस्तान खेलती है तो तीन सौ बन सकता है, लेकिन वही बात है कि नीदरलैंड फिर खेलेगी तो आप लोग इस स्कोर को दो सौ से लेकर दो सौ चालीस के समथिंग मान के चलना। बात करते हैं क्या कुछ यहाँ पे पाक की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो पिछले मुकाबले में देखिए फ़खर जमान के साथ इमामुल हक ओपनिंग करने आए थे। फ़खर जमान का इस रिसेंट फॉर्म बहुत ही अच्छा नहीं था, लेकिन पिछले मुकाबले में 109 रनों की पारी खेली थी। और इमामुल हक गाइस जो कि मतलब बहुत ही अच्छा इनका रिसेंट फॉर्म चल रहा है, पांच मुकाबले में तीन शतक है, दो अर्धशतक लगा कर आ रहे थे पिछला, ठीक है, लेकिन पिछले मुकाबले में फ्लॉप हो गए, तो उम्मीद रहेगी इसमें कि इस मुकाबले में काफ़ी अच्छी पारी ये खेल सकते हैं। बाबर आजम भाई ये आते ही हैं ग्राउंड पे मतलब कोई रिकॉर्ड तोड़ने और एक आध नया रिकॉर्ड बनाने। चौहत्तर रनों की पिछले मुकाबले में पारी खेली थी, हर मुकाबले में इनके बैट से भाई रन बरस रहा है, साठ का लगभग ओडीआई में इनका एवरेज है। मोहम्मद रिजवान चौदह का रनों का स्कोर इन्होंने किया था और मतलब टी ट्वेंटी के हिसाब से काफ़ी बेहतर खिलाड़ी, लेकिन जितना छोटा फॉर्मेट रहता है इतना अच्छा ये खेलते हैं। जैसे कि मुझे लगता है सबसे बेटर ये टी ट्वेंटी में खेलते हैं, उसके बाद ओडीआई में और उसके बाद टेस्ट में, और सबसे बेहतर जो परफॉर्मेंस इनका निकलता है वो टी ट्वेंटी क्रिकेट में रहता है। खुशदिल शाह की बात करते हैं, इक्कीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था गाइस। शादाब खान जो कि अड़तालीस रन बैट से बनाए थे, अब बहुत ही अच्छी पारी इनकी थी। बाकी मोहम्मद नवाज चार रनों का स्कोर ये किए थे, बॉलिंग से एक विकेट निकाले थे। आगा सलमान जिनको खेलने का मौका मिला था, सत्ताईस रनों का बैटिंग से योगदान दिए थे, बॉलिंग से विकेट लेस चले गए थे। मोहम्मद वसीम को एक विकेट मिला था गाइस, हारिस रऊफ ने तीन विकेट निकाला था, नसीम शाह को गाइस तीन विकेट मिला था। बता दूं गाइस चौदह परसेंट के समथिंग नसीम शाह को टीम में अपने लोग ले जा रहे थे, अपने टीम में ये थे और जीत की सबसे बड़ी वजह ये बने थे गाइस।
बात करते हैं यहाँ से क्या कुछ पाकिस्तान की ओपनिंग बॉलिंग रहती है और डेथ बॉलिंग रहती है। तो हारिस रऊफ के साथ नसीम शाह को मान सकते हो, वही डेथ में हारिस रऊफ, नसीम शाह और मोहम्मद वसीम को मान के चल सकते हो। शाहीन शाह आफरीदी को रेस्ट दिया गया है, हो सकता है एशिया कप के लिए उनको यहाँ पे रेस्ट दिया गया हो। बात करते हैं अपनी दूसरी टीम जो कि मेजबान टीम है नीदरलैंड की। विक्रमजीत सिंह ओपनिंग करने आए थे मैक्सो डूड के साथ। पैंसठ रनों का स्कोर इन्होंने किया था और अगेंस्ट वेस्ट इंडीज जो सीरीज खेली जा रही थी उसमें भी काफ़ी बेहतर ये परफॉर्मेंस कर रहे थे, लगभग 40 के एवरेज से वहाँ भी रन बना रहे थे। मैक्सो डूड जो कि इस टीम के प्रमुख बल्लेबाज है, पिछले मुकाबले में मतलब अच्छी पारी नहीं खेल पाए थे, लेकिन देखिए इस टीम से ना मतलब कुछ गिने चुने ही खिलाड़ी हैं जो कि आप अपने टीम में रख सकते हो और वो अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हैं। वैसे भी आप लोगों को मालूम है सात चार का कॉम्बिनेशन बनाना है, सात पाकिस्तान के चार वहीं नीदरलैंड के खिलाड़ी लेना है, तो चार में से एक मैक्सो डूड का नाम निकल के आप लोग मान सकते हो। वेस्ली बारसी खिलाड़ी हैं एक, वो खेले थे, दो रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी इनका रिकॉर्ड अभी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा, चाहो तो देख सकते हो। बासडी लीड गाइस, यहाँ पे इनका बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। अभी जो वेस्ट इंडीज से सीरीज खेला जा रहा था उसमें प्रमुख बल्लेबाज खेल रहे थे, मतलब दिए गए थे ड्रीम इलेवन में प्रमुख बल्लेबाज के रूप में, लेकिन वहां से ही ये बॉलिंग स्टार्ट किए और एक ऑलराउंडर बन के ये निकले हैं। 16 रन प्लस दो विकेट पिछले मुकाबले में निकाले हैं। बाकी टॉम कूपर गए, बहुत कम लोग अपने टीम में इनको ट्राई कर रहे थे, पैंसठ रनों का स्कोर इन्होंने किया था। सारे लोग मैक्सो डूड के पीछे पड़े थे, हम लोग टॉम कूपर को अपनी टीम में लेके गए थे। और मैं कहा भी था गाइस कि टॉम कूपर बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं गाइस, मिडल ऑर्डर में काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस देते हैं और आप लोग देख सकते हो एक सौ तीन पॉइंट इन्होंने दिया था, जो कि जीत की सबसे बड़ी वजह में एक अहम रोल इनका भी था। बाकी बात करते हैं यहाँ से, हाँ यहाँ से देखिए गाइस, बात करते हैं स्कॉट्स इट्सवार्ट्स की, जो कि विकेट कीपिंग करते हैं और मोस्ट ऑफ द मैचेस में गाइस ये भी रन बनाकर देते ही देते हैं। इकहत्तर रनों का स्कोर इनके बैट से निकला था और मैं बोलता हूँ गाइस लगभग मान सकते हो नीदरलैंड की तरफ से कुछ ही खिलाड़ी है जो कि हर मुकाबले में परफॉर्मेंस देते हैं, तो उसमें एक स्कॉट इट्सवार्ट्स का नाम मान सकते हो। तेजा नाद्रमारू की बात करते हैं, पंद्रह रनों का स्कोर ये कर पाए थे। लॉगमैन वन ब्रिक इनके टीम के एक प्रमुख ऑलराउंडर है जो कि अट्ठाईस रन बैटिंग से प्लस बॉलिंग से एक विकेट निकाले थे। टीम प्रिंजल विकेटलेस चले गए थे, आर्यन दत्त खेल रहे थे, ये भी विकेटलेस गए थे। बाकी विवेन किंगामा एक बहुत ही अच्छे इनके तरफ से मजे हुए बॉलर हैं, तो ये भी विकेट मतलब एक विकेट निकाले थे। इनके तरफ से एक बॉलर है फरीद क्लासन, आई थिंक वो स्क्वाड में ही नहीं है, अगर रहते तो उनको ज़रूर टीम खिलाती। बात करते हैं इनके तरफ से कौन से बॉलर ओपनिंग और डेथ में बॉलिंग करने के लिए जाने जाते हैं, तो आर्यन दत्त के साथ विवेन किंगामा ओपनिंग बॉलिंग करने आए थे और डेथ में most of the chances Vivian Kingama sorry यहाँ पे लगविन ब्रिक, बासडी लीड और विविन किंगामा का ही रहता है, ठीक है। बाकी बात करते हैं इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन, तो आर्यन दत्त ने नौ ओवर की बॉलिंग की थी, विविन किंगामा ने नौ ओवर की बॉलिंग की थी। बाकी टीम प्रिंजल, लविन ब्रिक और बासडी लीड ने दस दस ओवर की बॉलिंग की थी और देख सकते हो तो दो ओवर की बॉलिंग टॉम कूपर ने भी यहाँ से की थी। बाकी यहाँ से पाक के बॉलर का भी मैंने लिखा हुआ है, अगर मैं बताना भूल गया तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो, जो कि अच्छी खासी पाक की तरफ से बॉलिंग डालते हैं वो हारिस रऊफ है, नसीम शाह, बाकी मोहम्मद वसीम अच्छी खासी बॉलर डालेंगे और शादाब खान है, ठीक है। तो अब होप गाइज आप लोगों को पूरे प्लेयर्स का यहाँ पे से समझ में आया हो, अच्छे से मैंने पूरी एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। बाकी देखिएगा तो यहाँ पे पाकिस्तान के ओवरऑल प्लेयर्स का सारा रिकॉर्ड मैंने लिखा है, तो आप लोग चाहो तो यहाँ से भी देख सकते हो। देखो इनके तरफ से अब्दुल्ला शफीक एक प्लेयर है करके, अगर ये कभी भी खेलते हो तो आप इनका रिकॉर्ड देख सकते हो। बाकी देखिए ओवरऑल सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड है। शाहीन अफरीदी आई थिंक इस सीरीज में ही पूरे नहीं खेलेंगे, अगर खेलते हैं तो रिकॉर्ड देख लेना। बत्तीस मुकाबले में बासठ विकेट है। आगा सलमान डेब्यू कर रहे थे, छाछठ पारी में छाछठ विकेट इनके नाम है। बैटिंग से सत्तर मुकाबले में अठारह सौ चालीस रन पैंतीस का इनका एवरेज है, ठीक है। बाकी ओवरऑल सारे प्लेयर का रिकॉर्ड है, अगर आप लोग चाहो तो एक बार यहाँ से देख लेना। यहाँ से नीदरलैंड के भी सारे प्लेयर का रिकॉर्ड अगर आप चाहो तो इनके तरफ से भी जितने खिलाड़ी आप लोग सारे प्लेयर्स का यहाँ पे रिकॉर्ड देख के चल सकते हो। अब चलते हैं गाइस अपने ड्रीम इलेवन एप्लीकेशन में, देखते हैं इस मुकाबले के लिए हमारी क्या टीम बनकर रेडी हो रही है। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन की। उससे पहले बता दूं गाइस, देखिए वीडियो बहुत ही छोटी सी है तो प्लीज़ आप लोग पूरी वीडियो देख कर आइएगा। मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है, शॉर्ट में पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश की है अपने तरफ से, तो होप आप लोग समझ रहोगे। बाकी वीडियो पे अगर लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक कर देना, चैनल पर नए होगे पहली बार आवाज़ को सुन रहे हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर लेना। देखिए विकेट कीपर ऑप्शन से बात करते हैं, मोहम्मद रिजवान एक बहुत ही अच्छे खिलाड़ी, अगर टी ट्वेंटी क्रिकेट रहता तो हंड्रेड परसेंट टीम में भी रहता और कैप्टन वाइस कैप्टन के भी एक प्रमुख दावेदार थे। लेकिन ओडीआई में नीचे खेलते हैं और नीचे खेलने से गाइस मतलब नहीं है क्योंकि ओडीआई में गेंदें भी ज़्यादा रहती है, तीन सौ बॉल रहती है। तो देखिए अच्छे खिलाड़ी हो सकते हैं तब हो सकते हैं जब यहाँ पे पाक की टीम पहले बैटिंग करती है। तो फिलहाल के लिए मैंने देखिए अपने टीम में स्कॉट इट्सवार्ट्स को लिया क्योंकि कम से कम मुझे चार प्लेयर नीदरलैंड का लेना ही लेना है। तो स्कॉट इट्सवार्ट जो कि एक प्रमुख बल्लेबाज है और मोस्ट ऑफ द मैचेज में रन बनाकर दे ही देंगे, तो इस वजह से मैंने टीम में अपने इनको ट्राई किया। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन की, तो बाबर आजम, फ़खर जमान, टॉम कूपर, इमामुल हक को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। अब देखिए यहाँ तक बाबर आजम को तो हटाया जा नहीं सकता है, ठीक है। अब भले जीरो पे आउट हो जाएं, आते हैं तो मतलब कुछ मन में ले ही कर आते हैं कि एक पुराना रिकॉर्ड तोड़ेंगे, एक नया रिकॉर्ड कायम करके जाएंगे। बाकी फ़खर जमान पिछले मुकाबले में शतक जमा करा रहे हैं तो काफ़ी लोग अपनी टीम में लेंगे भी और कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करेंगे। लेकिन क्या हमारी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बन रहे हैं आगे डिस्कस किया जाएगा। लेकिन फिलहाल के लिए टीम में तो हंड्रेड परसेंट जगह बना रहे हैं और पिछले मुकाबले में शतक लगा कर आ रहे हैं, टीम भी सामने की दिखा जाए तो बहुत मजबूत है, नहीं तो कॉन्फिडेंस काफ़ी बूस्ट होगा। टॉम कूपर गाइस, मैंने कहा था पिछले मुकाबले में भी कि मोस्ट ऑफ द मैचेस में रन बनाकर देते ही देते हैं मिडिल ऑर्डर में, प्लस बॉलिंग से भी इनके पास एडवांटेज है, तो हो सकता है अगर एक विकेट भी निकाल लेते हैं और बीस रन भी कर देते हैं, ज़रूरी नहीं इस मुकाबले में मैं फिर से इनसे हाफ सेंचुरी ही उम्मीद कर रहा हूँ, बीस रन कर देते हैं, एक विकेट भी निकाल लेते हैं तो काफ़ी है। बाकी इमामुल हक गाइस, इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर है। देखिए मैं आप लोगों को बता दूँ, एक टाइम पे जैसे कि दो हज़ार सत्रह अठारह में जैसे विराट कोहली और रोहित शर्मा में कंपटीशन हो रहा था ना आईसीसी रैंकिंग वन और टू का, फिलहाल अभी बाबर आजम और इमामुल हक में चल रहा है। आईसीसी रैंकिंग बाबर आजम की नंबर एक है, इमामुल हक की नंबर दो है। बाबर आजम विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं और इमामुल हक बाबर आजम का रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं, ठीक है। अपने में ये दोनों कंपटीशन कर रहे हैं। पिछले मुकाबले में भले से फ्लॉप गए हैं लेकिन इससे इनका जज मत करिएगा गाइस, अस्सी का एवरेज से अभी इस साल रन बना रहे हैं, इस साल कह सकते हो गाइस बहुत ही ज़बरदस्त के फॉर्म में है ये। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज खेला जा रहा था मई में, उसमें लगभग 90 के एवरेज से भैया रन ठोक रहे थे, तो इनको अपनी टीम में रखना मस्ट पिक की कैटेगरी में आ जाता है। विक्रमजीत सिंह का क्या है गाइस, देखिए वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो सीरीज खेल रहे थे उसमें परफॉर्मेंस दे रहे थे, लेकिन इन लोग का यही है गाइस कि कभी चलते हैं कभी नहीं चलते हैं, तो कंसिस्टेंसी थोड़ी लैक करती है, इस वजह से मैंने ड्रॉप किया। बाकी मैक्सो डूड एक अच्छे पंट पिक हो सकते हैं, लेकिन बात यही कि ओपनिंग में बैटिंग करते हैं तो ओपनिंग में थोड़ा सा गेंद स्विंग हो रहा है तो इनको दिक्कत हो सकती है, तो फिलहाल के लिए मैं छोड़ ही कर चल रहा हूँ। बाकी खुशदिल शाह है, एक आध ओवर की बॉलिंग एक्सपेक्ट कर सकते हो, पिछले मुकाबले में नहीं किए थे लेकिन एक दो ओवर मान के चल सकते हो। बाकी मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे तो फिलहाल के लिए मेरी टीम में जगह नहीं बना रहे, ग्रैंड लीग में आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो जब टॉप ऑर्डर को यहाँ पे छोड़ना तब। तो फिलहाल के लिए तो ये चार बैट्समैन ही मेरी टीम में बैठ रहे हैं। बात करते हैं यहाँ पे से ऑलराउंडर सेक्शन की, तो बासडी लीड, शादाब खान, लविन ब्रिक मेरी टीम में रहने वाले हैं। देखिए बासडी लीड के पास दस ओवर की बॉलिंग से एडवांटेज है, बैटिंग से चले नहीं चले बॉलिंग दस ओवर फेंक रहे हैं तो टीम में जगह बनाते हैं। शादाब खान भाई पाँच छः नंबर पे खेलेंगे, हिटिंग अच्छी कर सकते हैं, प्लस नौ दस ओवर बॉलिंग ये भी करेंगे तो अपनी टीम में जगह बना रहे हैं। सेम लविन ब्रिक के बारे में भी मैं कह सकता हूँ, आठ दस ओवर ये भी बॉलिंग करेंगे और मतलब देश में भी बॉलिंग करने आते हो तो अपनी टीम में जगह बना रहे हैं। अब कर ये सकते हो गाइस, आप चाहो तो मोहम्मद नवाज को ट्राई कर सकते हो, लेकिन इस इन तीनों में से किसी को भी हटाना रिस्क हो जाएगा। अब तीनों में से बास्टी लीड, लविन ब्रिक को तो आप हटा नहीं सकते हो, हटाओगे तो या तो फिर आप शादाब खान को हटाओगे या तो फिर आप इमामुल हक को हटाओगे। लेकिन मेरे ख्याल से जो टीम बन रही है आप ही आप उसी के साथ जाइए, ज़्यादा इसमें छेड़छाड़ मत कीजिए। एक तरह से देखा जाए तो गाइस यहाँ पे प्लेयर सिलेक्शन टीम बन रही है, लेकिन जनता जिस जिस खिलाड़ी को अभी ली है वो सही डिसीजन किया है। बाकी यहाँ पे मुझे एक लगता है कि मिस्टेक कर रहे हैं लोग, इकतालीस परसेंट मात्र इनको सिलेक्शन है, लेकिन काफ़ी बेहतर फॉर्म में है तो आई थिंक ये बढ़ भी सकता है। अभी मैच स्टार्ट होने पर देख सकते हो लगभग चौबीस घंटे से ज़्यादा समय बाकी है। बात करते हैं यहाँ पे से बॉलिंग सेक्शन की, तो हारिस रऊफ, नसीम साहब और मोहम्मद वसीम मेरी टीम में है। अब ऐसे में गाइस ये होता है कि नीदरलैंड की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो हो सकता है यहाँ से मैं टॉम कूपर को हटाकर अपने टीम में विविन किंगामा को ट्राई कर सकता हूँ, जो कि डेथ में बॉलिंग करने वाले हैं। तो अगर ऐसे में टॉम कूपर बैटिंग से फ्लॉप हो जाते हैं और बॉलिंग से ज़्यादा बॉलिंग नहीं करेंगे, मैं फिर भी कह रहा हूँ गाइस दो से तीन ओवर कर सकते हैं। पिछले मुकाबले में दो ओवर किए थे और ऐसे में हो सकता है इस मुकाबले में भी दो ओवर करते हैं और विकेटलेस चल जाते हैं और बैटिंग से भी फ्लॉप हो जाते हैं, तो ऐसे में विविन किंगामा एक विकेट भी निकाल लेते हैं तो मतलब पॉइंट कवर कर देंगे, ठीक है, मतलब उनसे ज़्यादा पॉइंट दे देंगे। तो फिलहाल के लिए तो टॉम कूपर को लिया गया, तो भाई इनके ही फेवर में सोचिए। तो आ, ऐसे में तो अगर टॉम कूपर अपनी टीम में है तो इनके लिए पॉजिटिव सोचिए कि टॉम कूपर अच्छा अपने टीम में परफॉर्मेंस दे। लेकिन ऐसे में मैंने आप लोगों को बताया कि अगर पाक की टीम यहाँ पे फर्स्ट बॉलिंग करती है तो ये तीनों बॉलर रहने वाले हैं कन्फर्म, और अगर नीदरलैंड की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो विविन किंगामा अपने टीम में ऑटोमेटिक आ जाएंगे यहाँ से। बाकी शाहीन आफरीदी आई थिंक रेस्ट पे ही रहने वाले हैं क्योंकि एशिया कप के लिए इनको बैठाया गया है। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के, तो कैप्टन बाबर आजम मेरी टीम के रहने वाले हैं। वाइस कैप्टन के तौर पे गाइस थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन लग रहा है, लेकिन फिर भी मैं इमामुल हक के साथ जा रहा हूँ। देखिए बहुत सारे लोग यहाँ पे फ़खर जमान को बना रहे हैं, लेकिन फॉर्म वाइज देखा जाए तो ग्यारह खिलाड़ी जो मैंने लिए हैं उसमें से सबसे बेहतर फॉर्म में इमामुल हक है, उसके बाद दो नंबर पर बाबर आजम है। लेकिन बाबर आजम भाई कंसिस्टेंसी के साथ खेलते हैं, थोड़ा सा स्लो खेलते हैं लेकिन बहुत अच्छा स्कोर करते हैं। बाकी रिकॉर्ड बनाने और तोड़ने ही आते हैं, इनका मोटिव ही यही रहता है। बाकी कप्तान है तो अपने भी जिम्मेदारी लेकर खेलते हैं। तो फिलहाल कैप्टन मेरे बाबर आजम ही रहने वाले हैं, वाइस कैप्टन के तौर पर इमामुल हक के साथ गया हूँ मैं। अगर टीम का प्रीव्यू दिखाऊं तो किस इस तरह का प्रीव्यू है। अगर देखिए पाक की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो इन तीनों बॉलर में से आप किसी को भी अपना वाइस कैप्टन यहाँ पे बना सकते हो। बाकी एक और ऑप्शन यहाँ पे बता दूं तो फ़खर जमान का भी है, तो आप लोग अपने तरह से वाइस कैप्टनसी में चेंजेस कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए गाइस कुछ ये इस प्रकार की टीम बनकर रेडी हो रही है। और बता दूं देखिए ये फाइनल टीम है नहीं, उससे पहले थोड़ा सा टीम को मैं सेव कर लेता हूं। लेकिन हाँ फाइनल टीम है नहीं दोस्तों, फाइनल टीम टॉस के बाद आप लोगों को telegram पे ही मिला आ, मिलेगा, तो आप लोग प्लीज़ यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में चल जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आ सकते हो। By the way link work नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो जैसे कि मैंने बताया, आप लोग लिख कर सर्च कर लीजिएगा। और सर्चिंग से आना तो प्लीज़ देख लेना पिंड मैसेज छः जून का है कि नहीं। बाकी होप वीडियो अच्छी लगी हो आप लोगों को, मैंने जितना एक्सप्लेन किया शॉर्टकट में सब कुछ अच्छे से समझ में आया हो। बाकी शॉर्टकट में क्या गया पूरे प्लेयर्स का ओवरऑल रिकॉर्ड भी मैंने दिखाया, तो आप लोग वो भी देखे ही होंगे, ठीक है। तो होप वीडियो अच्छी लगी हो, बाकी मेरा समझाना आप लोगों को समझ आया हो तो एक लाइक इसके लिए कर देना। बाकी वीडियो पे नए होगे तो प्लीज़ चैनल पे नए होगे तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि गाइज होप आईपीएल तक आप लोगों के सपोर्ट की वजह से हम लोग फिर से एक लाख के समथिंग सब्सक्राइबर यहाँ पे करेंगे। अगर नहीं भी होता है तो आसपास तो ज़रूर जाना चाहेंगे गाइज। बाकी इसमें आप लोगों का सपोर्ट हमारे लिए काफ़ी मायने रखता है, तो आप लोग प्लीज़ समझ रहे होगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।